Hey guys, welcome to Unacademy. तो लास्ट लेसन में हमने पढ़ा था अबाउट इंस्पायरेशन। एक बार इसको रिवाइज कर लेते हैं। तो इंस्पायरेशन कब होता है? जब इंट्रापल्मोनरी प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर से बहुत कम होता है। इसका मतलब क्या होता है कि जो लंग्स के अंदर है, मतलब पल्मोनरी प्रेशर जो है वो नेगेटिव होता है। और क्या होता है, डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट होता है नीचे की तरफ और स्टर्नम और रिब्स की मदद से थोरेसिक वॉल्यूम इंक्रीज होता है। ठीक है, इस तरीके से इंस्पायरेशन होता है। ठीक है, और इस वजह से एटमॉस्फेरिक एयर जो है वो अंदर आती है एक प्रेशर से। ठीक है, जस्ट लाइक इंक ड्रॉपर, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल से समझाया था। ये भी मैंने आपको बताया था कि यहाँ देखिए डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, रिब और स्टर्नम रेज हो रहे हैं, जिससे कि थोरेसिक वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है और एयर एंटर कर रही है। अब हम पढ़ेंगे अबाउट Expiration. ठीक है, इसमें जस्ट अपोजिट होता है। ठीक है, तो expiration is a process by which alveolar air is released out. Expiration वो प्रोसेस है जिसमें कि एल्वियोलर एयर जो है उसको हम रिलीज करते हैं with the use of nostrils. ठीक है, expiration takes place when the intrapulmonary pressure is higher than atmospheric pressure. जैसे कि मैंने आपको बताया था कि Expiration जस्ट अपोजिट है इंस्पायरेशन के। तो इंस्पायरेशन हमने पढ़ा था कि तब होता है जब इंट्रापल्मोनरी प्रेशर लेस रहता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, लेकिन यहाँ उल्टा, यहाँ इंट्रापल्मोनरी प्रेशर हाई रहता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर से। एज you can see, देखिए यहाँ इंट्रापल्मोनरी प्रेशर ज़्यादा है एटमॉस्फेरिक प्रेशर से, है ना। आगे बढ़ते हैं। The diaphragm and specialized set of muscles, external intercostal and internal intercostal muscle between the ribs help in generation of pressure gradients. ठीक है, तो जो डायफ्राम है और स्पेशलाइज्ड मसल्स हैं, जो कि कोस्टा के बारे में मैंने बताया था कि जहाँ पे भी कोस्टा आता है इसका मतलब होता है रिब्स। जो एक्सटर्नल और इंटरनल कोस्टल मसल्स हैं रिब्स के बीच में, वो हेल्प करती हैं in the generation of pressure gradient. ये प्रेशर ग्रेडियंट जनरेट करने में हेल्प करती हैं। Relaxation of the diaphragm and internal costal muscles returns the diaphragm and sternum to their normal position and reduce thoracic volume by the pulmonary volume. अब इंस्पायरेशन में हमने क्या पढ़ाया पढ़ा था? डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट होता है, रिब्स रेज होते हैं, इससे क्या होता है, थोरेसिक वॉल्यूम बढ़ता है और एयर एंटर करती है और एयर अंदर एंटर करती है। ठीक है, अब Expiration में इसका जस्ट अपोजिट होता है। ठीक है, डायफ्राम रिलैक्स्ड हो जाता है, ये रिलैक्स्ड पोजीशन में आ जाता है। ठीक है, ये एक डोम शेप्ड ले लेता है। ठीक है, ये एक डोम शेप्ड ले लेता है, इसको डोम शेप्ड कहते हैं, और ऊपर की तरफ आता है। ठीक है, ऊपर की तरफ आता है। और जो रिब्स और जो स्टर्नम है जो कि इंस्पायरेशन में ऊपर की तरफ जा रही थी, अब वो Expiration में नीचे की तरफ आती है, मतलब ओरिजिनल पोजीशन पे जाती है, रिलैक्स्ड हो जाती है। और जो वॉल्यूम है ये वॉल्यूम कम हो जाता है और एयर जो है एक्सपेल्ड आउट हो जाती है। ये देखिए, ये कुछ इस तरीके से जैसे हम किसी को ऐसे धक्का मार रहे हों, ठीक है, मतलब फॉर एग्जांपल जैसे कि आप बैलून में एयर बलून को जब आप दबाते हैं तो आप उसमें प्रेशर लगाते हैं, तो इसी तरीके से ये डायफ्राम यहाँ नीचे से प्रेशर लगाता है, जिससे कि ये जो वॉल्यूम है ना ये कम हो जाता है और जो एयर है वो बाहर चली जाती है, जस्ट लाइक बलून। जैसे कि हम बलून दबाते हैं तो एयर उससे बाहर चली जाती है और वो पिचक जाता है। सेम केस लंग्स के साथ होता है, ठीक है। Relaxation of the diaphragm and the internal costal muscles returns the diaphragm and sternum to their normal position and reduces the thoracic volume, thereby pulmonary volume. ठीक है, जैसे कि मैंने बताया डायफ्राम रिलैक्स स्टेट में आ जाएगा, ठीक है, ये उसकी रिलैक्स स्टेट होती है, ठीक है, और ये अपवर्ड की तरफ हो जाएगा, रिलैक्स स्टेट हो जाएगा, ये डोम शेप्ड अपना, और स्टर्नम जो है वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर जाएंगे, मतलब नीचे की तरफ, और थोरेसिक वॉल्यूम जिस वजह से क्या हो जाएगा कम, तो इस वजह से एयर बाहर चली जाएगी। This leads to an increase in intrapulmonary pressure to slightly above the atmospheric pressure, causing the expulsion of air from the lungs. ठीक है, इस वजह से क्या होता है, इंट्रापल्मोनरी प्रेशर जो है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर से स्लाइटली इंक्रीज हो जाता है और जो एयर है वो बाहर चली जाती है। ठीक है, एक और बार देख लेते हैं। डायफ्राम ऐसा डोम शेप ले लेता है, जस्ट लाइक बलून के हम बलून में जब प्रेशर लगाते हैं तो बाहर जाती है, उसके बाद सेम केस यहाँ Expiration में होता है। यहाँ इंट्रापल्मोनरी प्रेशर ज़्यादा रहता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर से, और डायफ्राम और जो स्टर्नम सॉरी स्टर्नम रिब्स जो ऊपर की तरफ गए थे वो रिलैक्स पोजीशन में जाते हैं। इसको भी आप देख सकते हैं कि जैसे ही आप सांस लेते हैं तो आप ऊपर की तरफ थोरेसिक वॉल्यूम जब बढ़ता है तो आपका ऊपर वाला जो थोरेसिक वाला पोर्शन है वो ऊपर की तरफ जाता है, और जैसे ही आप सांस छोड़ते हैं तो वो अपनी नॉर्मल पोजीशन पर आ जाता है। वही केस इसमें मैंने आपको समझाया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। We have the ability to increase the strength of inspiration and expiration with the help of additional muscles in abdomen. ठीक है, हम अपना इंस्पायरेशन और Expiration वॉल्यूम इंक्रीज कर सकते हैं कुछ मसल्स की हेल्प से जो कि एब्डोमेन में प्रेजेंट होती हैं। एक average healthy human twelve to sixteen times air को इनहेल करता है, मतलब breathing करता है, मतलब इनहेल और एक्सहेल करता है, मतलब इंस्पिरेशन और Expiration करता है। The volume of air involved in breathing movements can be estimated by using a spirometer which helps in clinical assessment of pulmonary functions. ये एक डिवाइस होता है जिससे कि आप breathing मूवमेंट्स नाप सकते हैं। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे about respiratory volumes and lung capacities. तो सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं अबाउट टाइडल वॉल्यूम। तो वॉल्यूम ऑफ एयर इंस्पायर्ड और और expired during a normal respiration is known as tidal volume. जो हम नॉर्मल respiration करते हैं उसमें हम जो एयर को जो हम नॉर्मल respiration करते हैं और उसमें जो एयर को इनहेल और एक्सहेल करते हैं, मतलब इंस्पायर और एक्सपायर करते हैं, उसको टाइडल वॉल्यूम कहा जाता है। तो वो अप्रॉक्सीमेटली वॉल्यूम होता है लगभग five hundred M L. A healthy human man can inspire or expire approximately six thousand six thousand to eight thousand M L of air per minute. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो अब हम पढ़ेंगे अबाउट इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। तो ये इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम क्या होता है? तो additional volume of air a person can inspire by a forceful inspiration. See forcible inspiration. This averages to two thousand five hundred M L to three thousand M L. तो इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम का सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है प्राणायाम। तो प्राणायाम में जब हम सांस लेते हैं तो उसको हम फोर्सेबल इंस्पायरेशन बोलेंगे, क्योंकि हम फोर्स लगा के सांस लेते हैं, ठीक है ना। तो जब हम उसको इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम बोलेंगे, ठीक है। तो जब हम प्राणायाम करते हैं तो हम फोर्स लगा के सांस लेते हैं, तो उसी को हम यहाँ पे इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कह रहे हैं। मतलब जो प्राणायाम है उसका एग्जाम्पल हो सकता है। इसका वॉल्यूम लगभग कितना होता है? इसका वॉल्यूम होता है लगभग two thousand five hundred to three thousand M L, ठीक है। उसके बाद है एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। इसमें भी हम प्राणायाम का एग्जाम्पल ले सकते हैं। ये था कि हम प्राणायाम में जब फोर्सेबल सांस लेते हैं, उसके बाद क्या है, जब हम फोर्सेबल Expiration करते हैं, मतलब फोर्स से सांस छोड़ते हैं, ठीक है, तो उसको हम एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कहेंगे। Additional volume of air a person can expire by a forcible expiration. इसका एवरेज होता है लगभग one thousand to one thousand one hundred M L, ठीक है, इसको एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कहते हैं। उसके बाद आ जाते हैं हम रेसिडुअल वॉल्यूम। तो रेसिडुअल से ही समझ में आता है, मतलब रेसिड्यू मतलब जो बच गया है। तो volume of air remaining in the lungs even after forcible expiration, मतलब फोर्सेबल Expiration करने के बाद भी जो लंग्स में एयर बचती है, जो कि हमेशा बचती है, उसको रेसिडुअल वॉल्यूम कहते हैं, ठीक है। जैसे कि आपने प्राणायाम में फोर्सेबल Expiration कर दिया, उसके बाद जो लंग्स के अंदर जो वॉल्यूम ऑफ एयर बचेगा उसको हम रेसिडुअल वॉल्यूम कहते हैं। ये लगभग होता है one thousand one hundred M L to one thousand two hundred M L, ठीक है। By adding a few respiratory volumes described above, one can derive various pulmonary capacities which can be used in clinical diagnosis. ये तो हमने वॉल्यूम्स के बारे में बात कर लिया है ना, ये हमने वॉल्यूम्स के बारे में बात कर ली। अब हम बात करेंगे अबाउट रेस्पिरेटरी कैपेसिटीज़, जो कि इम्पॉर्टेंट है पढ़ना, क्योंकि ये क्लिनिकल डायग्नोसिस में हेल्प करती हैं कि हमें ये हम या कोई और पेशेंट किस बीमारी से पीड़ित है, ठीक है।
तो inspiratory capacity, total volume of air a person can inspire after a normal expiration, उसको हम इंस्पायरेटरी कैपेसिटी कहते हैं। टोटल वॉल्यूम एयर की जो पर्सन इंस्पायर कर सकता है आफ्टर नॉर्मल Expiration, मतलब नॉर्मल जो respiration breathing करते हैं ना, उसको इंस्पायरेटरी कैपेसिटी कहा गया है यहाँ पे, बस नाम चेंज कर दिया है, ठीक है। This includes tidal volume plus inspiratory reserve volume. तो इसमें इसको क्या बोलते हैं, टाइडल वॉल्यूम, ठीक है। टाइडल वॉल्यूम मैंने बताया था नॉर्मल breathing, ठीक है, प्लस इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, और इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम को ऐड कर दें तो इंस्पिरेटरी कैपेसिटी आ जाती है, ठीक है। ये क्लिनिकल डायग्नोसिस के लिए यूज़ किया जाता है ये कैलकुलेशन। उसके बाद आ जाते हैं हम एक्सपायरेटरी कैपेसिटी। तो ये होता है total volume of air a person can expire after a normal inspiration. जो टोटल वॉल्यूम जो ऑफ एयर जो पर्सन एक्सपायर कर सकता है आफ्टर अ नॉर्मल इंस्पिरेशन, मतलब नॉर्मल इंस्पिरेशन लेने के बाद जो फोर्सिबल Expiration करके जो एयर इंसान छोड़ेगा उसको यहाँ एक्सपायरेटरी कैपेसिटी कहा गया। This includes tidal volume plus expiratory reserve volume, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं हम फंक्शनल रेसिडुअल कैपेसिटी पे। तो ये होता है volume of air that will remain in the lungs even after normal expiration. ये वो एयर है जो लंग्स में रहेगी नॉर्मल Expiration करने के बाद भी, ठीक है। ये होती है E R V plus R V, ठीक है। Residual volume plus expiratory reserve volume को प्लस करने के बाद ये आ जाता है एफ आर सी। उसके बाद आता है vital capacity, the maximum volume of air a person can breathe in after a forced expiration. Forced expiration करने के बाद जो maximum volume of air person inspire कर सकता है, मतलब सांस ले सकता है अंदर, उसको यहाँ वाइटल कैपेसिटी कहा गया। इसमें क्या इंक्लूडेड है, E R V, T V, I R V और maximum volume of air a person can breathe out after a forced inspiration, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं हम टोटल लंग कैपेसिटी। तो total volume of air accommodated in the lungs at the end of forced inspiration. Forced inspiration करने के बाद भी जो जो टोटल वॉल्यूम जो एयर का है जो अंदर होता है लंग्स को, उसको यहाँ टोटल लंग कैपेसिटी कहा गया था। इसमें क्या क्या इंक्लूडेड है, इसमें लेते हैं R V, E R V, T V and I R V और vital capacity plus residual volume. Okay guys, that's all for today. Next lesson में हम पढ़ेंगे about exchange of gases. Thank you.